Hello students, welcome back. आज के क्लास में हम लोग कंटिन्यू करेंगे अपना टॉपिक BAILMENT। पिछले क्लास में हम लोग एक टॉपिक छोटा सा स्टार्ट किए थे BAILMENT, अभी उसको हम लोग कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। BAILMENT में हम लोग बेसिकली इतना देखे थे कि दो पार्टी होते हैं, एक होता है बेलर और दूसरा होता है बेली। बेलर का मतलब था जो सामान डिलीवर किया है, और बेली का मतलब था कि जिसको सामान डिलीवर हुआ है, ठीक है। और किस पर्पस के लिए सामान डिलीवर हुआ है, कोई एक पर्टिकुलर पर्पस के लिए, और जब वो पर्पस कंप्लीट हो जाएगा तब बेली का ड्यूटी है कि वो सामान वापस कर देगा टू द बेलर, ठीक है। और हम देखे थे कि एक CONTRACT ऑफ BAILMENT के अंदर हो सकता है कि कंसिडरेशन हो, या ऐसा भी हो सकता है कि कंसिडरेशन ना हो, ठीक है। दोनों ही वैलिड है, भले ही कंसिडरेशन है या फिर नहीं है, ठीक है। देखना नेक्स्ट आगे हम लोग कंटिन्यू करेंगे डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ BAILMENT, और उसके बाद हम पढ़ेंगे क्या-क्या राइट्स और ड्यूटीज बनता है बेलर का एंड बेली का, ठीक है। देखना पहला, delivery of goods by one person to another to be held for bailor's use. तो एक व्यक्ति दूसरे व्यक्ति को सामान डिलीवर कर रहा है, ऑब्वियसली वो बाइक रिपेयर कराने का एग्जाम्पल या फिर टेलर को कपड़ा देना स्टिचिंग के लिए, ये सब एग्जाम्पल है BAILMENT का, ठीक है। गुड्स दोस्त को देना विदाउट एनी चार्ज, ये भी BAILMENT है, क्योंकि BAILMENT में कंसिडरेशन ना भी होने से चलता है, ठीक है। हायरिंग ऑफ गुड्स, गुड्स भाड़े में लेना, तो जब हम गुड्स भाड़े में लेते हैं या भाड़ा में देते भी हैं, दोनों ही CONTRACT ऑफ क्या है, BAILMENT है, ठीक है। Delivery of goods to a creditor to serve as a security for a loan. जब हम लोग कोई लोन वोन लिए हैं और उसमें कोई जो ज़मीन है, कोई कुछ चीज़ गिरवी रखते हैं हम लोग, तो वो भी क्या है, CONTRACT ऑफ BAILMENT, ठीक है। Delivery of goods for repair, सामान को ठीक कराने के लिए दिए हैं, तो ये भी क्या है, CONTRACT ऑफ BAILMENT, भले ही विद और विदाउट एनी रेम्यूनरेशन, क्योंकि BAILMENT के अंदर पैसा देने से भी चलेगा और अगर पैसा नहीं दे रहे हैं तो भी वो CONTRACT ऑफ BAILMENT ही रहेगा, ठीक है। Delivery of goods for carriage, मतलब ट्रांसपोर्टर को जो हम सामान देते हैं कि यहाँ से सामान वहाँ पहुँचा दे, या फिर कोरियर में सामान देना, है ना, स्पीड पोस्ट करना, ये सब क्या है, ये सब भी CONTRACT ऑफ BAILMENT है, ठीक है। Note, on the basis of reward BAILMENT can be classified into two types. दो प्रकार का BAILMENT होता है। पहला है ग्रेटिटियस BAILMENT, ठीक है, जो कि नो कंसिडरेशन वाला, बिना कोई कंसिडरेशन के जो BAILMENT है, that is known as gratuitous BAILMENT। जैसे हम दोस्त को बाइक दिए कुछ समय के लिए, हम पैसे तो नहीं ले रहे, ये जो बाइक देना है दोस्त को without any consideration in return, इसको बोला जाता है ग्रेटिटियस BAILMENT, ठीक है। और नॉन ग्रेटिटियस मतलब जिसके बदले में कंसिडरेशन देंगे, हम पैसा देंगे, उसको बोलते हैं हम लोग नॉन ग्रेटिटियस BAILMENT, ठीक है। देखना, the word gratuitous means free of charge. Gratuitous का मतलब ही ये होता है free of charge. So a gratuitous BAILMENT is one when the provider of service does it gratuitously, that is free of charge. Such BAILMENT should be either for the exclusive benefits of bailor or bailee. मतलब फ्री में कोई काम को करना is basically known as gratuitous BAILMENT, ठीक है। और नॉन ग्रेटिटियस BAILMENT मतलब वो BAILMENT जिसमें दोनों का फायदा है, बेलर का भी और बेली का भी, मतलब दोनों के लिए कंसिडरेशन है, उसको बोलते हैं non gratuitous BAILMENT। Non gratuitous BAILMENT means where both the parties get some benefits, जहां पे दोनों को कुछ फायदा मिलेगा उसको बोला जाएगा नॉन ग्रेटिटियस BAILMENT। तो ग्रेटिटियस में क्या हो रहा है, एक को फायदा मिल रहा है और दूसरे को कोई भी फायदा नहीं मिल रहा, कोई भी कंसिडरेशन नहीं है, उसको बोलते हैं ग्रेटिटियस। जैसे दोस्त को बाइक देना, तो उसका तो काम हो रहा है कि उसको बाइक मिल रहा है, लेकिन अपने को तो बदले में कुछ नहीं मिल रहा, अपने को तो पैसा नहीं मिल रहा, तो उसका तो बेनिफिट है। बाइक अगर हम उसको देते हैं कुछ काम के लिए, उसके काम के लिए, तो उसको, उसको तो बेनिफिट है उससे, लेकिन हमको तो बेनिफिट नहीं है उससे। इसको बोलते हैं ग्रेटिटियस BAILMENT, ठीक है। और नॉन ग्रेटिटियस मतलब जहां पे दोनों का फायदा, जैसे बाइक रिपेयर कराने के लिए दिए तो गैराज वाले को पैसा मिलेगा और हमारा बाइक रिपेयर होगा, तो दोनों के लिए कंसिडरेशन है, कुछ ना कुछ दोनों को मिल रहा है, इसको बोलते हैं नॉन ग्रेटिटियस BAILMENT, ठीक है। <clears throat> देखना, non gratuitous BAILMENT means where both the parties get some benefits, that is BAILMENT for the benefit of both bailor and bailee, जहां पे दोनों का बेनिफिट है उसको बोला जाता है नॉन ग्रेटिटियस BAILMENT, ठीक है। तो इसको शॉर्ट करके यहाँ पे समझाया हुआ है। ग्रेटिटियस का मतलब है एक का फायदा है और दूसरे का फायदा नहीं है, और नॉन ग्रेटिटियस का मतलब है जहां पर दोनों का फायदा है, उसको बोला जाएगा नॉन ग्रेटिटियस BAILMENT। क्लियर है इतना?
नेक्स्ट, ड्यूटीज ऑफ बेलर। आखिर एक बेलर का क्या ड्यूटी बनता है in a contract of bailment. यहाँ पर हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं, एक पढ़ने वाले हैं rights and duties of bailor, और फिर पढ़ेंगे rights and duties of bailee. तो ये चार टॉपिक आने वाला है, बेलर का राइट्स एंड ड्यूटीज और फिर बेली का राइट्स एंड ड्यूटीज, सारा कवर होने वाला है यहाँ पर, ठीक है। सबसे पहला ड्यूटीज ऑफ बेलर, देखना, the duties of bailor are spell out in a number of sections. हमको सेक्शन तो ध्यान रखना नहीं है, ठीक है। These are categorise under the following headings, ठीक है। कुछ पॉइंट बनाए गए हैं, एक एक करके पढ़ेंगे, स्टार्ट करते हैं यहाँ पर। These are enumerated here under. पहला बेलर्स ड्यूटी, हम क्या पढ़ रहे हैं यहाँ पे, ड्यूटीज ऑफ बेलर, मतलब जो सामान डिलीवर कर रहा है उसका क्या ड्यूटी बनता है, ठीक है। Bailor's duty to disclose faults in goods bailed, मतलब बेलर जो सामान दे रहा है बेली को, बेलर का ड्यूटी बनता है कि अगर सामान में कुछ फॉल्ट है, सामान में कुछ डिफॉल्ट है, कुछ गलती है, कुछ खराबी है, तो वो चीज़ वो किसको डिस्क्लोज करे, बेली को वो चीज़ डिस्क्लोज करे, ठीक है। देखना, in case of gratuitous bailment, gratuitous मतलब फ्री में, है ना, the bailor is bound to disclose to the bailee faults in the goods bailed. Gratuitous इसका मतलब ये थोड़ी है कि तुम, अ, ये डिस्क्लोज नहीं करोगे, डिफेक्ट डिस्क्लोज करना पड़ेगा, तो बेलर बाउंड है डिस्क्लोज करने के लिए, ठीक है। Faults in the goods bailed of which the bailor is aware, जिस जो चीज हम जानते हैं, जो चीज नहीं जानते उसको कैसे डिस्क्लोज करेंगे, जो जानते हैं कम से कम वो तो हम डिस्क्लोज करें, ये हमारा ड्यूटी है। And which materially interfere with the use of them or expose the bailee to extraordinary risk. And if it does not make such disclosure, he is responsible for damaging arising to the bailee directly from such defaults. बोला कि कुछ भी गुड्स में डिफॉल्ट है, कुछ भी खराबी है जिससे बेली को कोई भी प्रकार का नुकसान हो सकता है, तो बेलर का ये ड्यूटी बनता है कि वो बेली को वो बात डिस्क्लोज करे। अगर वो डिस्क्लोज नहीं करता है और बाद में जाकर बेली को कुछ नुकसान होता है तो बेलर लायबल होगा पैसा देने के लिए, ठीक है। एग्जाम्पल खुद से पढ़ना, ठीक है, एग्जाम्पल सेल्फ रीड है। Next, in case of non gratuitous bailment, if the goods are bailed for hire, the bailor is responsible for such damage, whether he was he was not aware of the existence of such defaults in the goods bailed. तो ये अलग, ये इंपॉर्टेंट है बहुत कि वो चाहे अवेयर हो या ना हो, वो लायबल होगा। किसमें? नॉन ग्रेटिटियस में। ग्रेटिटियस में सिर्फ अवेयर है उसी के लिए लायबल रहेगा, ठीक है। लेकिन नॉन ग्रेटिटियस में अवेयर है या नॉट अवेयर, दोनों टाइप के डिफॉल्ट के लिए, दोनों टाइप के खराबी के लिए जो बेलर है वो लायबल होगा। क्योंकि नॉन ग्रेटिटियस क्या है, पैसे के बदले है, तो यहाँ पे तुम अवेयर हो या ना हो तुम लायबल रहोगे। लेकिन ग्रेटिटियस में कंसिडरेशन नहीं है, इसीलिए खाली जिस चीज के लिए अवेयर हो उसी के लिए तुम लायबल रहोगे, ठीक है। Second, duty to pay necessary expenses. देखते हैं in case of gratuitous, where by condition of the bailment the goods are kept or to be carried or have worked done upon them by the bailee for the bailor. Bailee कुछ काम किया है बेलर के कहने से, and the bailee is to receive no remuneration. Gratuitous है, फ्री में कर रहा है। The bailor shall repay to the bailee necessary expenses. अगर कुछ खर्चा हुआ है तो कम से कम बेली को पैसा मिलेगा। ग्रेटिटियस है, बेली फ्री में काम कर रहा है, ठीक है, तो बेलर का कम से कम इतना तो ड्यूटी बनता है कि जो भी खर्चा हुआ है बेली का उस काम को करने के लिए कम से कम बेलर उतना पैसा देगा किसको, बेली को, ठीक है। Incurred by him and any extraordinary expense incurred by him for the purpose of bailment, ठीक है। In case of non gratuitous, मतलब बेलर पैसा देगा ऐसे भी, है ना। The bailor is liable to pay the extraordinary expense incurred by the bailee. कुछ अगर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी खर्चा होता है नॉर्मल को छोड़कर तो खाली वही देने के लिए लायबल होगा, क्योंकि नॉर्मली जो नॉर्मल खर्चा करेगा उसके लिए तो हम पैसा दे ही रहे हैं, पहले से डिसाइडेड है, हम कुछ रेम्यूनरेशन तो दे ही रहे होंगे ना। कुछ अगर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी खर्चा होता है तो हम वो देने के लिए लायबल रहेंगे, समझ में आ रहा है। लेकिन अगर BAILMENT GRATUITOUS है तो कोई भी प्रकार का खर्चा अगर करता है बेली, एनी एक्सपेंसेस, तो हम लायबल होंगे पैसा देने के लिए, ठीक है। तो अगर ग्रेटिटियस है, फ्री में काम कर रहा है, तो बेचारा का कुछ भी खर्चा हुआ है तो वो सारा का सारा खर्चा हम देने के लिए लायबल होंगे, ठीक है। लेकिन अगर नॉन ग्रेटिटियस है, फ्री में थोड़ी कर रहा है, पैसा तो लेगा ही ना, तो नॉर्मल जो खर्चा हुआ उसका बदले तो हम पैसा देने वाले हैं ही, ऐसे भी डिसाइडेड है। कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी खर्चा हो जाता है तो उसके लिए हम पैसा अलग से देंगे। जैसे कि हम बाइक रिपेयर करवा रहे हैं, ठीक है, अब बाइक रिपेयर कराने का फिक्स है कि हजार रुपए देंगे, तो जो भी छोटा मोटा खर्चा हुआ वो हजार में इंक्लूडेड है सारा, हम हजार देंगे, बाइक रिपेयर हो जाएगा। कुछ एक पर्टिकुलर पार्ट अगर खराब हो गया और उस पार्ट को रिप्लेस करना पड़ा तो हमको उसका पैसा अलग से देना पड़ेगा, उसको बोलते हैं एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी। नॉर्मल जो खराबी है वो तो हजार में ठीक कर देगा, लेकिन कोई पार्ट ही खराब हो गया पाँच सात दस हजार का, वो पार्ट को रिप्लेस करना पड़ा तो हमको वो पार्ट का पैसा अलग से देना पड़ेगा। क्लियर है इतना? नेक्स्ट, Duty to indemnify the bailee for premature termination, मतलब अगर हम CONTRACT को कैंसिल करते हैं टाइम से पहले और उससे BAILMENT में बेली का कुछ नुकसान होता है तो बेलर वो पैसा देगा किसको, बेली को, ठीक है। देखना, the bailor must compensate the bailee for any loss or damage suffered by the bailee that is in excess of the benefits received, where he had lent the goods gratuitously, मतलब फ्री में दिया था, and decide to terminate the BAILMENT before the expiry of the period of BAILMENT. Simple सा बात है कि हम गुड्स दिए थे किसी को BAILMENT में, चाहे वो ग्रेटिटियस हो या नॉन ग्रेटिटियस, और हम टाइम से पहले CONTRACT कैंसिल कर रहे हैं, तो ये जो BAILMENT का CONTRACT हम कैंसिल कर रहे हैं, इसके वजह से अगर बेली को कुछ भी नुकसान होता है तो वो नुकसान का भरपाई हम लोगों को करना पड़ेगा, ठीक है। Next, bailor's responsibility to bailee. Bailor का क्या जिम्मेदारी है बेली के तरफ? पहला, ये हम लोग ऑलरेडी जानते हैं, इंडेमनीफाई फॉर एनी लॉस। अगर कुछ भी लॉस होता है बेली को गुड्स के वजह से या बेलर के वजह से, तो बेलर का ड्यूटी बनता है कि वो जो नुकसान हुआ है बेली को उतना पैसा देगा, ठीक है। Where the bailee which the bailee may sustain by reason that the bailor was not entitled to make the BAILMENT or to receive back the goods or give direction respecting them, defective title in goods. तो बताइए कोई भी प्रकार का नुकसान हुआ है बेली को बेलर के वजह से, चाहे गुड्स डिफेक्टिव निकला या फिर बेली को कुछ पैसा देना पड़ा गुड्स का, या फिर बेलर सामान लिया नहीं टाइम पर, इस वजह से बेली का कुछ नुकसान हुआ, कुछ खर्चा हुआ, तो ये सारा का सारा पैसा बेलर का ड्यूटी बनता है कि पे करेगा किसको, बेली को, ठीक है। लास्ट वन, बेलर का ड्यूटी बनता है, सबसे इंपॉर्टेंट है, to receive back the goods. Obvious सा बात है, आज हम किसी को कोई सामान दिए हैं, जैसे हम लोग बाइक दिए हैं रिपेयर करवाने के लिए, ठीक है, किसमें, गराज में, तो बाइक रिपेयर होने के बाद ये हमारा ड्यूटी बनता है कि हम बाइक को वापस लेंगे। We have the duty to receive back the goods, ठीक है, हमारा ड्यूटी बनता है कि हम सामान वापस ले आएँगे, ठीक है। तो ड्यूटी क्या है बेलर का कि लॉस कुछ भी हुआ है बेली को तो वो पैसा देगा, प्लस सामान को काम खत्म होने के बाद अपने पास वापस ले आएगा, ठीक है, duty to receive back the goods, clear है। तो इतना ही है इसके अंदर। ये क्या पढ़ रहे थे हम लोग, ये था हमारा ड्यूटीज ऑफ बेलर, ठीक है। जो ड्यूटीज ऑफ बेलर होगा उसके सेम टू सेम टाइप का एक टॉपिक और आएगा, that is rights of bailee, ठीक है। जो बेसिकली ड्यूटीज ऑफ बेलर रहेगा वही रहेगा राइट्स ऑफ bailee. जो बेलर का ड्यूटी है वो बेली का अधिकार है, राइट्स है, ठीक है। तो कभी भी एग्जाम में जैसे तुमको याद नहीं आ रहा है कि राइट्स ऑफ बेली क्या था, तुम अगर ड्यूटीज ऑफ बेलर का पॉइंट्स भी लिख दोगे तो वो ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट सही हो जाएगा राइट्स ऑफ बेली, ठीक है। वैसे ही जो चीज राइट्स ऑफ बेलर रहेगा उसके सेम टू सेम टाइप का पॉइंट कौन सा रहेगा, ड्यूटीज ऑफ बेली। बेली का ड्यूटी से वो मैच करेगा। जो अधिकार है बेलर का, राइट्स है, वो ड्यूटी है किसका, बेली का, ठीक है। चलो तो हम लोग इस सब डिटेल में पढ़ेंगे rights of bailor, rights and duties of bailee आने वाले क्लासेस में, ठीक है। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, और अगर पिछला वीडियोस नहीं देखे हो तो पहले प्लेलिस्ट में जाके पिछला वीडियोस देख लो ताकि ये वीडियो थोड़ा ज़्यादा अच्छे से समझ में आए। डिस्क्रिप्शन में पीडीएफ रहेगा, प्लस एक व्हाट्सएप टेलीग्राम ग्रुप का लिंक भी है, उसको ज्वाइन करो, टाइमली अपडेट्स मिलता रहेगा एग्जाम्स के बारे में, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आएंगे वहाँ पर एग्जाम टाइम में, ठीक है। Thank you and bye.